नमस्कार, आज हूँ मैं देवरिया के सलेमपुर में और Salempur railway station पे, और मेरे साथ हैं Bhartiya sanyukt Morcha के राष्ट्रीय अध्यक्ष Fateh Bahadur Yadav. इनसे मैं बात करता हूं। अभी कुछ दिनेश लाल यादव सांसद जो हैं उनका विवादित बयान आया है मुलायम सिंह यादव का, मुलायम सिंह यादव की सरकार पे, Akhilesh Yadav की स-, अ, सरकार पे, और उस बारे में इनसे मैं बात करूंगा कि उस, अ, Dinesh Lal Yadav Nirahua का क्या बयान है और किस तरीके का विवादित बयान है। इस समय जो है बहुत सुर्खियों में है, क्या कुछ कहना चाहते हैं, मैं इनसे बात कर रहा हूँ।
हाँ, मैं Fateh Bahadur Yadav आपके चैनल में आपका स्वागत करता हूँ, प्रणाम करता हूँ। देखिए, नेताजी की जहाँ तक टिप्पणी किया, माननीय ये जो निरहुआ जी सांसद हैं आजमगढ़ से, उन्हें इस तरह की टिप्पणी नहीं करनी चाहिए। उसके पहले उनको अपना इतिहास, उन्होंने टिप्पणी ये किया था कि कार सेवकों पे, अ, जब नेताजी की सरकार थी तो गोली चलवाए, जबकि स्पष्ट आज भी आप देख रहे हैं, अभी एक स्वरूपानंद महाराज ऊपर आए हैं जो टोटल मतलब धर्म से हट के बातें करते हैं, जो उनके, अ, अ, धर्म, जो ग्रंथ में उनके धर्म के नियम हैं उससे हट के बात करते हैं।
क्या टिप्पणी किए थे?
तो वह कार सेवकों पे नेताजी ने गोली नहीं चलवाया था, वह गुंडों पे, अ, गोली चलवाया था जो एक चोला के भेष में गुंडागर्दी वहाँ कर रहे थे।
लेकिन लेकिन उस समय, अ, चर्चा था कि, अ, मुलायम सिंह की सरकार थे, उसमें सबसे ज़्यादा दूध बेचने वाले यादव थे और सबसे ज़्यादा मऊ में यादव ही मा-, मारे गए थे। मऊ में भी कांड हुआ था उनके में, और वहाँ अयोध्या को, को भी लेके, तो इस पे बार बार ऐसा भी, अ, बयान क्यों आता है?
देखिए, मऊ में जब भी, चूँकि मऊ के हम लोग बलिया हम लोगों के करीब, अ, मऊ है, मऊ में जब भी दंगा होती है तो उसकी अफवाहें ज़्यादा फैलती हैं। वहाँ एक तूल दिया जाता है हिंदू और मुस्लिम, चूँकि वहाँ सबसे ज़्यादा सलाहाबाद एक, अ, गांव है, ब-, मऊ, मऊ के अंदर आता है, जहाँ यादवों की बस्ती ज़्यादा है, तो वहाँ हमेशा यादव और मुस्लिम किया जाता है। और ये करते कौन लोग हैं? मनुवादी लोग, जो हमेशा एक दूसरे को लड़ाने का प्रयास करते हैं। लेकिन मऊ में जब भी दंगा होता है तो इस तरह की बातें नहीं होती हैं। वहाँ जो भी दंगा होता है, वहाँ के चाहे हिंदू हों चाहे मुस्लिम, वो चूहे टाइप के जो होते हैं, जिनके पास कोई वर्क नहीं होता है, जिनके पास कोई धंधा नहीं होता है, इस तरह के लोग दंगा करते हैं। मऊ में इस तरह के कभी दंगा नहीं हुई, चाहे वो बहन जी की सरकार रही हो, चाहे माननीय नेताजी की सरकार रही हो, इन दोनों सरकारों में, या माननीय अखिलेश जी की सरकार रही हो, आप उठा के इतिहास देख लीजिए, उठा के, अ, पूरा सिचुएशन निकाल के देख लीजिए बाई नेट, किसी में कहीं किसी प्रकार की दंगा की कोई आशंका नहीं रही है। अगर इस तरह की कहीं हिंदू मुस्लिम हुआ भी है तो उसको दबाया गया। आप सबसे ज़्यादा अगर जात पात है तो इस सरकार में है, जबकि आप ये जान लीजिए, चाहे वो ब्राह्मण हो, चाहे यादव हो, चाहे ठाकुर हो, चाहे, अ, चौहान हो, चाहे राजभर हो, चाहे नोनिया हो, चाहे कुर्मी हो, चाहे मौर्या हो, चाहे जितनी जातियाँ हैं, ये मनुवादियों ने जिस हिसाब से जात का बंटवारा किया, इसमें जितनी जातियाँ हैं वो सारी जातियाँ कहीं ना कहीं उन जातियों में गरीब हैं। और आज ये जो सरकार वर्तमान सरकार परिवेश में जो सरकार चल रही है, ये गरीबों के लिए नहीं है, यह सरकार पूंजीपतियों के लिए है। और मनुवाद किसी एक जात में नहीं होते हैं, मनुवाद हर जात में होते हैं। मनुवाद का अर्थ वो होता है जो संपन्न होता है, जिसके पास धन दौलत होती है, वह मनुवादी व्यवस्था में चला जाता है, उसको कहना नहीं पड़ता है। और मनुवाद से हट के कौन होता है? जो गरीब होता है। वहाँ जातियों को नहीं लिया जाता है, जो भी गरीब है। आप बताइए, सवर्णों में गरीब नहीं है, सवर्णों में गरीब है जिनके पास ज़मीन भी नहीं है, जिनके पास घर भी नहीं है, जरा उनके बारे में आप पूछिए। रहा सवाल पिछड़ी अनुसूचित और अगड़े पिछड़े में कमज़ोर लोगों की, तो यह सरकार शुद्ध रूप से राशन दे करके लोगों को बेवकूफ़ बना रही है। क्यों नहीं फ्री में शिक्षा दे रही है? आप रामायण ग्रंथ का प्रचार करना चाहते हैं, रामायण ग्रंथ में हम धर्म की बात जान सकते हैं, अगर संविधान का प्रचार नहीं करना चाहते हैं, संविधान को क्यों नहीं बढ़ावा दे रहे हैं आप? संविधान संविधान में हर जात के लोगों का अधिकार छिपा हुआ है। संविधान में अच्छे पढ़े लिखे लोग जो M A B A M S C कर चुके हैं, अगर उनसे पूछ दिया जाए कि आप संविधान के बारे में क्या जानते हैं, तो शुद्ध रूप से उनको भी संविधान के बारे में जानकारी नहीं है। इसलिए मैं जनता से आग्रह करना चाहता हूं कि आप किसी भी जात के हो, अगर आप गरीब हो तो आप संविधान को जानो, आप पढ़ाई को जानो। फ्री में पाँच किलो अनाज दे रही है, लेकिन फ्री में शिक्षा क्यों नहीं दे रही है? जबकि सपा और बसपा में लड़कियों को फ्री में पैसा दिया जाता था, पढ़ने के लिए दिया जाता था, साइकिल दिया जाता था। आप छः साल की सरकार बीतने जा रही है माननीय योगी जी की, आप बता दीजिए किसी भी कॉलेजों में साइकिल बांटा गया, बांटा गया हो तो बताइए, या किसी भी को फीस माफ कर, कर दिया गया? नहीं। सपा बसपा में सरकार हाई स्कूल और इंटर की ट्रेजरी फीस सौ रुपया और डेढ़ सौ रुपया थी, आज इस सरकार में ट्रेजरी फीस छः सौ रुपया और आठ सौ रुपया है। आप बताइए शिक्षा कहाँ सस्ती हुई? तो मैं एक गरीब का विकास कब होगा, ये गरीब कब आगे बढ़ेगा? जब यह एजुकेटेड होगा, इसके पास शिक्षा होगी। और शिक्षा का एक ही तरीका है संविधान के हिसाब से। संविधान में है कि अगर किसी समाज के लड़के पढ़ नहीं पा रहे हैं तो उनको फ्री शिक्षा दी जाए। और हमारी सरकार क्या कर रही है? फ्री राशन दे रही है। फ्री राशन देने का मतलब जब लोग फ्री का राशन खाना शुरू कर देंगे तो शुद्ध रूप से आप भी सोच सकते हैं जनता हरामखोर हो जाती है। और हरामखोर का मतलब ये होता है कि जनता कुछ करना नहीं चाहती है। तो इसलिए मेरा सरकार से निवेदन है कि जिस तरह से आप आडंबर का फैला रहे हैं, प्रधानों से मान लीजिए कह रहे हैं कि मिट्टी सर पे लेके ब्लॉक पे आओ, मिट्टी महोत्सव मनाया जाएगा, तो ये सारी चीज़ें जो चीज़ हम स्वतः करते हैं उसको सरकार ला के फ्रंट पे करा रही है। इसलिए यह सरकार शुद्ध रूप से चाह रही है कि देश फिर गुलाम हो। अंग्रेजों के पहले, अंग्रेजों के पहले आज जो सेम स्थिति आज देश की है, इससे पहले जब हमारा देश गुलाम नहीं था, जब अंग्रेजों के हाथ में था, तो सेम यही स्थिति मेरे देश की थी। आज भी जो मनुवादी देश को बांटना चाह रहे हैं, जो मनुवादी देश को खंडित करना चाह रहे हैं, या जो मनुवादी अनाज दे करके इस देश के जनता को बेवकूफ़ बना रहे हैं, यही मनुवादी उस समय भी थे जो अंग्रेजों ने ब्राह्मणवाद खत्म करने जा रहा था, मानववाद खत्म करने जा रहा था, पूजा पाठ खत्म करने जा रहा था, संविधान को सार्वजनिक रूप से हर कॉलेजों में, हर किताबों में देने जा रहा था, लेकिन इन मानववादियों ने उसको कभी नहीं होने दिया। अगर आज देश का विकास अगर सरकार चाहती है,
किससे दे, देश का विकास कौन आएगा तो होगा?
देश का विकास मैं बता रहा हूँ, देश का विकास अगर सरकार, ये सरकार चाहती है, देखिए सरकार कोई भी हो वो जनता के लिए होनी चाहिए, तब जा कर के देश का विकास होगा। जनता को क्या आवश्यकता है? जनता को आज शिक्षा की आवश्यकता है, जनता को आज शिक्षा में संसाधन की आवश्यकता है, जनता को खेती में संसाधन की आवश्यकता है, जनता को खेती में पैसे की आवश्यकता है। आप बताइए, जनता को, किसानों को एक महीने नहीं नहीं एक एक महीने दो हज़ार रुपया दिया गया और उसको इस तरह से दिया गया और दूसरे तरफ से कान पकड़ के,
दो हजार रुपया तो दिया जा रहा है। किसान किसान सम्मान निधि सरकार दे रही है।
मैं बता रहा हूँ सर, दो हज़ार रुपया दे रही है, डीजल पचासी रुपया से बढ़ के सौ रुपया हो गया। तो आप सोचिए, एक तरफ से अगर दो हज़ार दे रही है तो एक तरफ से ले भी रही है। तो मैं सबसे बड़ा आग्रह जनता से करना चाहता हूँ कि आप सबसे, आप, आप सबसे महान हो, आपके पास सारी ताकतें हैं, प्लीज़ आपके पास सारी ताकतें हैं। आप आप, आप किसी भी जात पात पे ना जाओ, किसी भी नेता पे ना जाओ, प्लीज़ किसी, अरे रुका यार, किसी भी नेता पे ना जाओ। आप, आप देखो कि मेरी कौन सा नेता मेरा विकास कर रहा है, तो आप सोच लीजिए, मैं नहीं कह रहा हूँ, आप प्लीज
नेता नेता कहाँ विकास करता है? नेता जब ने, ने, उसको पद मिलता है तो अपना विकास करता है।
नहीं, विकास हुआ,
पहले फॉर्चूनर आएगी, नेता जब जीत जाएगा तो।
विकास हुआ। देखिए नेताजी ने जब, जब इस प्रदेश के मुख्यमंत्री थे तो उन्होंने किसानों से लेकर के, नौजवानों से लेकर के, छात्रों से लेकर के, किसी भी क्षेत्र में आप उठा के देख लीजिए, नेताजी ने काम किया। बहन जी ने आया, बहन जी ने भी काम किया, सफाई कर्मी दिया। क्या सफाई कर्मी सिर्फ चमार और पिछड़ी के लोग हो गए? नहीं, उसमें सारे बड़े लोग भी हुए। तो इस तरह के जितने गरीब, इस तरह की योजनाएं होनी चाहिए सरकार की, जिसमें सारी पूरी पब्लिक का, उसमें पूरे जनता का लाभ हो। तो यह सरकार शुद्ध रूप से बिल्कुल देश को गुलाम करना चाहती है, गुलामी के दौड़ पे ले जाना चाह रही है, सांप्रदायिक दंगा कराना चाह रही है, आपको पूजा पाठ में उलझा के आपकी शिक्षा को बाधित करना चाह रही है।